पिछली बार हमने इसी विषय पर बात की थी, लेखक की हैसियत। लेकिन मित्रों, इस दौरान जो कुछ देश भर में घटित हुआ है और ख़ास तौर से हमारे साहित्य जगत में जो जिस तरह की त्रासदी हमने देखी है, उसने इस मसले पर मुझे और एंगल दे दिया है है ना। मैं सोचता था कि मैं ये बोलूँगा ये बोलूँगा, कुछ आप कुछ दिन पहले तक, है ना, जब हमने तय किया, पिछले हफ़्ते तय किया था कि देवेंद्र के साथ पिछले हफ़्ते से थोड़ा पहले, दो एक दिन पहले, कि ये हम ठीक है अगले भाग पर देवेंद्र जी के साथ बातचीत हुई कि इस पर बात करते हैं। और उसके बाद जो है हमारे बीच से हमारे बहुत प्रिय कवि साहित्यकार मंगलेश डबराल गुजर गए। और उनके जो है जो उपचार के दौरान की स्थितियाँ थी, आप और हम सब लगातार इस टोह में रहते थे कि कोई मंगलेश जी को लेकर के कुछ खबर मिले तो, और वो खबरें मिलती थी। तो वो जो उनका गुजर जाने की खबर सबसे आखिर में मिली, उससे पहले भी जो खबर मिलती थी वो बहुत दुखदाई थी। और चूंकि मैं इस मुद्दे पर सोच रहा था लेखक की हैसियत को लेकर के, तो वो खबरें कहीं ना कहीं उससे भी जुड़ती थी। और कैसे जुड़ती थी उस पर मैं आपके सामने आऊँगा। तो फिर उसके उनके जाने की सूचना मिली और उस उनके जाने के एक दिन बाद आ, हमारे मित्र अरुण देव, जो समालोचन पत्रिका निकालते हैं नेट पर, और मैं समझता हूँ कि नेट पर, इंटरनेट पर वो समालोचन सबसे प्रतिष्ठित पत्रिका है, जो साहित्य के ही नहीं संस्कृति के और संस्कृति के जो तमाम आयाम हैं उनके बहुत सारे जो मसले हैं उन पर बहुत गंभीर विमर्श समालोचन में आता रहा है। और अरुणदेव की एक जो एक पहचान जो है, एक पहचान तो समालोचन के संपादक की है, बहुत अच्छा वो कम लिखते हैं लेकिन जो आलोचनात्मक लेखन करते हैं वो भी उनका बहुत गंभीर है। समालोचन से ही उनकी जो समझ है वो प्रतिबिंबित होती है, लेकिन इसके साथ साथ वो एक बड़े संजीदा कवि हैं। तो उन्होंने एक कविता पोस्ट की आप लोग के नोटिस में वो आई होगी, आपने पढ़ा होगा। और उन्होंने इस टिप्पणी के साथ डाली है कि ये ताज़ा लिखी कविता नहीं है, उन्होंने कभी पहले लिखी थी। और अब मंगलेश जी के जाने के बाद और उन्होंने ये सोचा है कि इस कविता को वापस से शेयर किया जाए। तो मैं एक बार से वापस से ये कविता आपको पढ़ देता हूँ। और इसको पढ़ने से पहले मेरी टिप्पणी यह है कि जो आज का हमारा संवाद का जो विषय है, लेखक की हैसियत, है ना, उसके संदर्भ में भी आप जरा इसको, इसके जो अर्थ हैं उनको जोड़ जोड़ के चलने की कोशिश करें। तो अरुणदेव ने इसको शीर्षक दिया है, व्यक्ति जो है, जो शीर्षक है उनका वो है कवि की मदद। कवि की मदद। हिंदी का महाकवि अचानक बीमार पड़ा। ये महाकवि से आपको ऐसा लगेगा कि व्यंग कविता तो नहीं है, लेकिन व्यंग नहीं है इसमें। वो महाकवि से मतलब एक अच्छी पहचान वाले कवि, प्रतिष्ठित कवि। हिंदी का महाकवि अचानक बीमार पड़ा, इलाज के लिए आर्थिक मदद मांगनी पड़ी, सार्वजनिक किया गया उसकी पत्नी के नाम का खाता, यही कमाई थी उसकी जन्म भर की। ये कविता का पहला अंतरा है। वापस से मैं रिपीट करता हूँ। हिंदी का महाकवि अचानक बीमार पड़ा, इलाज के लिए आर्थिक मदद मांगनी पड़ी, सार्वजनिक किया गया उस उसकी पत्नी के नाम का खाता, यही कमाई थी उसकी जन्म भर की। अगला अंतरा है, कितना ताकतवर दिखता था अपनी कविताओं में हमारा यह कवि, राजनीतिक सत्ता की खुली आलोचना करता हुआ। कितना ताकतवर दिखता था अपनी कविताओं में हमारा यह कवि, राजनीतिक सत्ता की खुली आलोचना करता हुआ, धार्मिक रूढ़ियों पर घन चोट करता रहा, बंजर में भी भाषा के सौंदर्य की वनस्पतियां रोपता उगाता। बंजर में भी भाषा के सौंदर्य की वनस्पतियां रोपता उगाता, रहती थी कुछ कवियों की नज़र उस पर हमेशा। रहती थी कुछ कवियों की नज़र उस पर हमेशा, कि अब गिरा कि तब गिरा, लो यह गिरा गिरा गिरा, यहाँ वहाँ वहाँ वहाँ।
ये बहुत इस अंतरे का ये जो हिस्सा है बाद वाला, ये बहुत गहरे अर्थ रखता है। वो आप देखिए, मैं वापस से पढ़ता हूँ। कितना ताकतवर दिखता था अपनी कविताओं में हमारा यह कवि, राजनीतिक सत्ता की खुली आलोचना करता हुआ, धार्मिक रूढ़ियों पर घन चोट करता रहा, बंजर में भी भाषा के सौंदर्य की वनस्पतियां रोपता उगाता। रहती थी कुछ कवियों की नज़र उस पर हमेशा कि अब गिरा कि तब गिरा, लो यह गिरा गिरा गिरा, यहाँ वहाँ वहाँ वहाँ। इससे अगला अंतरा है। कच्ची पक्की नौकरियों से जैसे तैसे काट ली जिंदगी, कुछ किताबें छपी, अनुवाद छपे, कुछ पुरस्कार भी मिले लाखों के, जिसके लिए उसे सहनी पड़ी असह कुकुर झोंझों। कुछ पुरस्कार भी मिले लाखों के, जिसके लिए उसे सहनी पड़ी असह कुकुर झोंझों। ये फिर भी कितने कम थे, कितने दिन तक चल सकता था इससे भला जीवन। कुछ ओहदेदार लोगों के किताबों की लिखी उसने समीक्षाएं। कुछ ओहदेदार लोगों की किताबों की लिखी उसने समीक्षाएं कि खुश रहें, गाहे बगाए काम आ जाएं। आखिरी का हिस्सा देखिए आप, पहले इसका मैं ये यहाँ दोहरा देता हूँ। कुछ ओहदेदार लोगों की किताबों की लिखी उसने समीक्षाएं कि खुश रहें, गाहे गाहे बगाहे काम आ जाएं, पाठकों से क्या होना था, वे पता नहीं कौन थे, कहाँ रहते थे। पाठकों से क्या होना था, वे पता नहीं कौन थे, कहाँ रहते थे। इस पर ध्यान दें। जिसे लिखने में उसे सालों लगे और जो समझा, जो समझता मैं अब तक अर्जित का सार था। जिसे लिखने में उसे सालों लगे और जो सभ्यता में अब तक अर्जित का सार था, उससे का इलाज के लिए।
देखिए आप, जो पूरी ज़िंदगी भर का कृतित्व है लेखन, जिसे लिखने में उसे सालों लगे और जो सभ्यता में अब तक अर्जित का सार था, उससे होता है इलाज के लिए। घर पर कर्ज छोड़कर मरा, जब उसकी अंतिम यात्रा में लोग भी कम ही थे। घर पर कर्ज छोड़कर मरा, जब उसकी अंतिम यात्रा में लोग भी कम थे। ये अरुणदेव की कविता है। और ज़ाहिर है कि अब आपको लग गया होगा कि ये मंगलेश जी के जाने के बाद जो उन्होंने वापस से पोस्ट की है, न केवल उनको लगाया बल्कि जिन्होंने भी इसको इसको पढ़ा है, उन सबने ये पाया है कि कम से कम मंगलेश जी के मामले में तो ये बड़ी सही कविता है। मैं आपको सिर्फ ये अर्ज करना चाहता हूँ, जैसे कि मैंने आपको इस कविता का पाठ, जैसा भी खराब सा पाठ मैंने किया है, हाँ, आपसे अर्ज किया था कि इसको आप लेखक की हैसियत के मुद्दे से जोड़ करके देखें। तो ये हमारे हिंदी के जिनको बड़ा एक प्रतिष्ठित कवि माना जाता है मंगलेश जी, आप देख रहे हैं कि पूरे हिंदी जगत में उन्हें किस तरह से लिया, लिया जाता रहा है। उसके साथ अभी अभी चंद दिन पहले गुजरा हुआ यथार्थ है। और वो जो है मंगलेश जी के साथ आप जानते हैं खास बात ये थी कि वो बहुत अच्छे पत्रकार थे, बड़े दृष्टिवान पत्रकार थे। दूसरी बात ये थी कि बहुत अच्छा समर्थ गद्य लेखन में उनका महारत था। और उसके जाएं आगे जाएं तो ये कि जो अंग्रेजी का ज्ञान है वो उनका इतना अच्छा था कि वो बहुत बेहतरीन सृजनात्मक अनुवाद कर सकते थे, जो उन्होंने किए भी। तो ये मैं इसलिए कह रहा हूँ कि ये जो और जो क्षमताएं हैं और योग्यताएं हैं, ये ज़रूरी नहीं कि हमारे हिंदी के सभी साहित्यकारों में हों, लेकिन इतनी क्षमताएं, इतनी योग्यताएं होने के बावजूद एक कवि के साथ, एक रचनाकार के साथ ये घटित हो सकता है कि अगर वो गंभीर बीमारी से दो चार होता है तो उसके लिए हमें दूसरे लोगों की मदद लेनी पड़े, मदद के लिए कहना पड़े, रिक्वेस्ट करना पड़े, ये सब। तो एक इससे जो है हमारे जो हिंदी परिदृश्य में जो हिंदी का लेखक है, जो ख़ास तौर से जो अपने सिर्फ लेखन कर्म पर जिसने जीवित रहने का और उस पर ही खड़े रहने का जिसने सोचा हो, उसका जो स्टेटस है, उसकी जो हैसियत है, वो हमें पता चलती है कि वो कितनी रिस्की है। इसके बाद से वापस से मुझे, मैं कोशिश करता हूँ, हम लोग राजस्थान से ज़्यादा हैं जो सुन रहे हैं, इसमें शामिल हो रहे हैं, तो राजस्थान के भी संदर्भ आपके साथ रखता चलूँ। हमारे एक मित्र रहे हम में से बहुत जो यहाँ सुन रहे हैं उनके, रिजवान जहीर उस्मान, उदयपुर से थे और मुख्य उनका जो वो था, वैसे तो उन्होंने कई विधाओं में रचनाएं की, मुख्य विधा उनकी नाटक थी और प्रयोगधर्मी नाटक। और प्रयोगधर्मी नाटकों में, समकालीन नाटकों में उनका बहुत महत्वपूर्ण नाम रहा है रिजवान जहीर उस्मान का। इसके अलावा उन्होंने कहानियाँ भी लिखी हैं। कभी कभी वो अपनी तरह से ही प्रयोग प्रयोगधर्मी कविताएं भी लिखते थे और बड़े जीवंत रिपोर्ताज उन्होंने लिखे, बड़े अलग ढंग के रिपोर्ताज रिजवान जहीर उस्मान। मुझे ये उनका याद आता है एक वाकया कि उनका आंखें कमज़ोर हुई उनकी, और डॉक्टरों ने कहा कि इस पर ऑपरेशन होना है आँखों का। तो ऑपरेशन काफ़ी खर्चीला था और आँखों के ऑपरेशन में वो कोई कोई भी आदमी रिस्क लेना नहीं चाहेगा, तो ठीक ठाक जगह ऑपरेशन कराना चाहते थे वो। तो उन्होंने हम कुछ मित्रों को फ़ोन किया कि भाई मुझे ऑपरेशन कराना है, कुछ मदद मेरे लिए मिल जाए। रिजवान का मैं आपको बता दूं कि बहुत शुरुआत में, बहुत शुरुआती दिनों में उन्होंने, वो बहुत पढ़े लिखे नहीं थे रिजवान, उनकी औपचारिक शिक्षा तो मुझे लगता है कि कि सेकेंडरी बोर्ड की भी नहीं होगी, पर आप देखिए कि वो विश्व साहित्य तक के अच्छे अध्येता थे। क्योंकि एब्जर्ड नाटक जिनको बोला जाता है असंगत नाटक, जो उस समय एक अंतर्राष्ट्रीय मूवमेंट था रंगमंच में, उसमें वो भारत में, हिंदी में एक अच्छी पहचान रखने वाले रचनाकार थे। तो जो अधुनातन आंदोलन था एब्जर्ड थिएटर का, और उसकी इतनी अच्छी समझ तो उन्होंने स्वाध्याय से अंग्रेजी भी एक हद तक सीख ली थी। तो इतना स्वाध्याय से उन्होंने सब मतलब समकालीन साहित्य में आप किसी भी उस मसले पर आप उनसे बहस कर सकते थे, और यहाँ तक कि विश्व साहित्य को लेकर के भी बहुत अपडेट थे। तो इस तरह के उन्होंने हम कई लोगों को फ़ोन किया कि भाई मुझे ऑपरेशन कराना है आँखों का। यहाँ एक संस्थान है जयपुर के अंदर, उस संस्थान के लिए उन्होंने बहुत काम किया, उनके लिए बहुत नाटक किए, वर्कशॉप किए नाटकों के, और उनके लिखे काफ़ी साहित्य को उन्होंने छापा, और वो वर्कशॉप कराते थे या लेखन के ही वर्कशॉप कराते थे, हम में से बहुत लोग वहाँ जाते रहे। और उनकी दर जो थी वो ये थी कि वो तीन सौ रुपये प्रतिदिन जो भी भागीदारी करता था उसको देते थे, और जो लिखा हुआ है उस पर स्वामित्व संस्थान का होता था। और जो लिखा हुआ है, जो पुस्तकाएँ किताबियाँ हैं, वो जो हैं हजारों की तादाद में छपती और जाती थी आगे। तो हाँ, मैं यही कह रहा था कि उन्होंने बहुत शुरुआती दिनों में ट्रक ड्राइवर के तौर पर काम किया, और उसके बाद उन्होंने तय किया कि जब लिखने में उनको थोड़ी पहचान मिली कि अब मैं पूरा अपने को समर्पित करूँगा लेखन के लिए, और किया भी उन्होंने, आजीवन किया। तो पर जो उसका एक वाकया तो मैं आपको ये बता रहा हूँ, तो हमने, मैंने ख़ास तौर से उस संस्थान में बात की कि देखिए आपने न्यूनतम बेस से भी कम पैसा दिया पर डे के हिसाब से, और इस तरह का काम आपके संस्थान के लिए उन्होंने किया, तो आप जो है उनके लेखन, उनके आँखों के ऑपरेशन के लिए ज़रा सा एक खर्चा आपका संस्थान उठा ले, और आप मेरे को अपने प्रयासों में निराशा ही हाथ लगी। खैर वो ऑपरेशन तो उनका हो गया, उनके और भी मित्र थे, उन्होंने कुछ मदद की और वो, वो जो है बम्बई गए, और बम्बई में भी कुछ दोस्तों ने मदद की और वहाँ उनका सफलतापूर्वक ऑपरेशन हो गया। लेकिन उसके बाद भी उनके संघर्ष बरकरार रहा। मीमांसा पत्रिका जो हम लोग निकालते रहे, उसमें मैं एक साक्षात्कार रिजवान का देना चाहता था। एक यंग जो स्कॉलर को मैंने उनके पास भेजा, वो काफ़ी रिजवान को पढ़ के और तैयारी के साथ गए।
वो मीमांसा में हमने वो साक्षात्कार उनका छापा है और उसमें उन्होंने आखिर में जो जवाब दिया है वो ये दिया है कि उन्होंने मनरेगा में अपना मजदूर कार्ड बनवाने के लिए अप्लाई किया है, ताकि वो मजदूर कार्ड बन जाए और वो मनरेगा में मजदूरी कर सके। और उन्होंने तंज भी किया था कि आजकल मिनिमम वेज जो कई संस्थानों में जो मानदेय के नाम पर जो पैसा मिलता है उससे अच्छा है। तो खैर ये और रिजवान जी चले गए, है ना। अब अब जो है हम लोग उनके नाटकों को, उनकी कहानियों को सबको ढूंढते फिर रहे हैं, है ना, मिल नहीं रही हैं, क्योंकि पता है जैसे मुझे कोई याद है, सत्यनारायण जी को कोई याद है तो हम बताते हैं कि, कि है ये है, तो मिल नहीं रहे हैं वो सब। तो ये जो मैंने आपको रिजवान जी के बारे में बताया। अब एक इसमें तीसरी चीज़ ये जोड़ देता हूँ मैं कि एक हमारे और मित्र हैं सुधीर विद्यार्थी। सुधीर जी क्रांतिकारी, क्रांतिकारियों पर लेखन करते रहे। जो स्वतंत्रता आंदोलन की लड़ाई में जो लोग शामिल थे, पूरे अलग बहुत सारे विप्लव की बहुत सारी कार्रवाइयाँ हुई। हम ज़्यादातर चंद्रशेखर आज़ाद, भगत सिंह की कार्रवाइयों को जानते हैं, लेकिन दर्जनों कार्रवाइयाँ थीं, पचासों कार्रवाइयाँ थीं अलग अलग, काकोरी कांड, नाविक विद्रोह, ये वो बहुत सारे किसानों के बहुत सारे आंदोलन इस तरह के। तो सुधीर जी ने बड़ा अध्ययन करके पूरी ज़िंदगी उन पर लिखा है। अभी उनके दो खंडों में और उनका पत्राचार आया है, जो उन्होंने जो जीवित रह गए क्रांतिकारियों से किया उन आंदोलनों को जानने के लिए, और जो उन आंदोलनों का, उन क्रांतिकारियों का जो दूसरे लोग अध्ययन कर रहे थे, उन लोगों के साथ जो पत्राचार किया वो उनका दो खंडों में अभी छप करके सामने आया है। तो वो मैं पढ़ रहा था और वो पढ़ते पढ़ते मुझे लगा कि जो क्रांतिकारियों के जो भी संदर्भ आ रहे हैं, जीवित थे, वृद्ध हो चुके थे, स्वाभाविक है तब तक वृद्ध, ज़्यादातर लोग वृद्ध हो चुके थे, चाहे वो मन्मथनाथ गुप्त हों, हंसराज रहबर हों और दूसरे लोग हों, विजय कुमार सिन्हा, इस तरह के। तो आप देखिए कि वो सब, उनको क्या मिलता है? उनको सरकार ने ज़्यादातर को पेंशन कर दी थी, स्वतंत्रता सेनानी की पेंशन, और उस पेंशन को कभी आप अपने बुजुर्गों में पूछना किसी से कि वो कितनी थी, कितने रुपए महीने थी, तो आप झुझलाएंगे, कितनी पेंशन, इतनी सी पेंशन। अब उस पेंशन से वो कैसे जी सकते हैं? और नया, नई दुनिया आ गई, उनके जो उनके परिवार थे उनमें कईयों के तो परिवार ही नहीं बसाए, उन्होंने समझदारी करी, उनको पता था कि जीवन कितना कठिन है और इस पेंशन से क्या गुजारा होगा। जिनके परिवार थे तो परिवार ने उनका अवज्ञा की कि आप किस झंझट में पड़े रहे हैं, इसके लिए अब हमें ये सब भुगतना पड़ रहा है। तो एक पूरा एक आप देखेंगे कि उनमें एक हताशा है।
उनकी स्थिति एक मोहभंग की स्थिति है और उनका जीवन बहुत कठिन है। तो इस सबसे मुझे ख्याल आ रहा था, वापस इस पे लेखक की हैसियत पर आए कि हमारे यहाँ कहीं इस तरह का तो नहीं है कि कि जो यश के लिए, कीर्ति के लिए जो काम किए जाते हैं, उनका अर्थ से संबंध ही जोड़ के नहीं देखा जाता कि ये काम तो अनार्थिक काम है और इनका अर्थ से कोई संबंध ही नहीं है है ना। ये एक मुझे लगता है एक किस्म की मान्यता हमारे यहाँ गहरे बैठी हुई है कि जो यश कीर्ति के लिए, है ना, यहाँ तक कि चाहे वो आज़ादी की लड़ाई है, है ना, यहाँ तक कि मैं ये देखता हूँ अपने यहाँ राजस्थान विश्वविद्यालय में प्रोफेसर सुषमा सूद ने जो जो सैनिकों की विधवाएँ उन पर एक अध्ययन किया था। मुझे थोड़ा सा उनसे बात करने का मौका मिला और हम तो इनका वो तो एक एक खबर तो आती है उनकी कि देखिए वो मर गया, उनके गांव में इतने लोग इकट्ठा हुए और वहाँ के जो सैनिक साथी हैं वो लेकर के आए इसको, प्रशासन के लोग भी गए और उन्होंने बड़े इससे ये किया और उनकी जो विधवा है उसको एक पेट्रोल पंप मिलेगा, ज़मीन है, ये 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 सब, है ना। तो आप जरा सा उनके बाद में जाके देखिए कि वो पेट्रोल पंप और ज़मीनें और जो पेंशन और सब उसके लिए कितनी जद्दोजहद उनको करनी पड़ती है उन औरतों उन औरतों को, है ना। कैसे उनके घरों में झगड़े हो जाते हैं, किस तरह की स्थितियाँ हैं। तो वो जो रिसर्च था वो मैंने देखा और वो आप देखिए कि उनको वो जो सरकारी ऑफिसों में जाती हैं अपने हक के लिए, वो हक है उनका, है ना, उसके लिए भी जाती हैं तो मतलब उनको ऐसे देखा जाता है कि भाई तू तो जैसे वो अपने पति की यश और कीर्ति के विरुद्ध कोई काम कर रही है। अगर वो मांगती है, अगर वो मांगती है कि भाई मुझे इतने एकड़ ज़मीन की बात हुई थी तो कुछ तो दो ज़मीन मेरे को, है ना। तो ऐसा लगता है, लोग ऐसे देखते हैं उसको, है ना। तो ये जो इस तरह का यश कीर्ति के साथ जुड़ा हुआ है ये मामला है कि यश कीर्ति जो के लिए जो आदमी काम करेगा तो यश कीर्ति किससे मिलती है? मोटे तौर पर देखें अपन, यश कीर्ति जो है दो तरह के कामों से मिलती है। या तो जो धार्मिक काम है, है ना, ईश्वर का भजन, अध्यात्म और वो सब, उससे मिलती है यश कीर्ति। और दूसरे क्या काम है? दूसरे समाज के लिए जो आप काम करते हो उससे यश कीर्ति मिलती है, उसके लिए उत्सर्ग करते हो, त्याग करते हो, उससे मिलती है। तो आप ये देखिए कि उनको अपन एक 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 तरह से रख दें, क्योंकि वो तो वो तो समाज को कोसते रहते हैं। जो अध्यात्म के लिए, ईश्वर के लिए काम करते हैं, वो तो समाज को लानत मलामत करते रहते हैं समाज की, है ना। वो तो कहते हैं हमें इसमें फंसना ही नहीं है, ये तो माया है, है ना। ये अलग बात है कितने फंसे रहते हैं, कितना उनका संबंध उससे होता है।
तो लेकिन जो जो समाज के लिए ही चाहता है वो, है ना तो उस यश कीर्ति के साथ कम से कम उसको सोशल सिक्योरिटी तो चाहिए, ये तो उसकी मिनिमम मांग होना चाहिए ना। अब जब तो ये सोशल सिक्योरिटी का जो मुद्दा है, मुझे लगता है कि लेखक से के साथ में और ख़ास तौर से स्वतंत्र लेखक के साथ में, है ना, क्योंकि जैसे अभी आप कहेंगे कि साहब ये तो आपने हमारे जो बहुत वरिष्ठ कवि हैं, सम्माननीय कवि हैं नरेश सक्सेना, कि उनके पुत्र का निधन हुआ है और बहुत ही अपने आप में दुखद खबर है, तो आप कहेंगे उसकी मैं बात क्यों नहीं कर रहा हूँ। तो उसका कारण ये कि जो सोशल सिक्योरिटी वाला मामला है वो नरेश जी या उनके बेटे के मामले में इतना अप्लाई नहीं होता है जितना मंगलेश डबराल के मामले में अप्लाई होता है। क्योंकि जो लोग सर, हमारे जो मित्र सरकारी नौकरियाँ करते रहे हैं, है ना, या ऐसी नौकरियाँ करते रहे हैं कि जहाँ सोशल सिक्योरिटी के प्रावधान हैं, सामाजिक सुरक्षा के प्रावधान हैं, उनके सामने उतना संकट नहीं है, है ना। लेकिन हमने बात ही यहाँ से शुरू करी थी कि अगर कोई व्यक्ति स्वतंत्र रूप से साहित्य की दुनिया में रहना चाहे और साहित्य के भरोसे पर वो अगर जीना चाहे तो क्या वो गरिमापूर्ण जीवन जी सकता है? और क्या वो हर सृजनात्मक कार्य के लिए आपके लिए पहली शर्त है स्वतंत्रता, फ्रीडम। फ्रीडम के बिना कोई भी जो कोई भी सृजन संभव नहीं है, वो उसकी अनिवार्य शर्त है। तो वो जो उस तरह का माहौल, उस तरह की फ्रीडम उसको किसी तरह से हासिल हो सकती है क्या? तो ये जो है एक मैं इसमें मुझे बड़ी चुनौती लगती है कि हमारा समाज खास तौर से जो यश और कीर्ति के काम है और साहित्य और कला भी यश और कीर्ति उसके साथ जुड़ा हुआ है, तो ये मान के चलते हैं कि ये अगर बदहाली में रहता है तो कोई ख़ास बात नहीं है, क्योंकि इसको यश और कीर्ति भी तो मिल रही है। तो जैसे कि कि बाकी तो और आवश्यकताएं, उसकी जो मूलभूत आवश्यकता है वो तो जैसे कोई मायने नहीं रखती है। तो एक किस्म का कहीं ना कहीं ये सेंस, एक ग्रंथि मुझे लगता है कि हमारे समाज में, हिंदी समाज में ख़ास तौर से ये विद्यमान है, ये मौजूद है। और कहीं ना कहीं ये जो हम कलाकारों की, संस्कृति कर्मियों की, साहित्यकारों की स्वतंत्र, जैसे ही वो स्वतंत्र होने की कोशिश करते हैं और उनकी बदहाली उनके साथ लग जाती है, उसके पीछे कहीं ना कहीं इस तरह की सोच का संबंध मुझे नज़र आता है।
अब मैं थोड़ा सा पिछली जो चर्चा थी, क्योंकि हम पिछली चर्चा का ही विस्तार कर रहे हैं, तो वापस से उसकी कुछ कुछ चीज़ों पर आना चाहूँगा। तो मैंने कहा था कि एक बड़ा जो ड्रॉबैक है, बड़ी हमारी जो कमजोरी है ख़ासतौर से हिंदी साहित्य में, कि हमारे साहित्य का बाजार विकसित नहीं हुआ है, मार्केट विकसित नहीं हुआ है, ठीक सा मार्केट हो, और इसलिए जो है उसकी कोई इकोनॉमी है ही नहीं, कोई आर्थिकी नहीं विकसित हुई। क्योंकि आर्थिकी किस पे विकसित होती है, उसका मैकेनिज्म क्या है, तंत्र क्या है उसका, तंत्र मार्केट है। तो जब जिसका मार्केट ही नहीं, कहते नहीं अपन बोलचाल में कि भाई अब इस, तुम इसमें लगे हुए हो यार, इसका कोई मार्केट नहीं है। आम लोग बोलते हैं, जिसको हम कॉमन मैन बोलते हैं, वो कॉमन मैन कहता है चीज़ों को लेकर के कि यार तुमने ये क्या धंधा शुरू किया, ये क्या बना रहे हो तुम, इसका तो कोई मार्केट ही नहीं है, है ना, वो कहता है। तो वो जो है, तो हमारा इस तरह का है ना, हमारे घर वाले भी कहते हैं, है ना, मुझे लगता है कि आप घर वालों से थोड़ा खुल करके बात करेंगे तो यही कहेंगे कि ये सब तुम जो लिखने पढ़ने में लगे हुए हो अपने आ, सारे काम छोड़ करके, है ना, इसमें क्या है मतलब सब। तो ये सच्चाई है, ये सच्चाई को हमें गंभीरता से लेना चाहिए। हम हम क्या करते हैं, सच्चाई से भागते हैं, इसको फेस नहीं करते और इस पर कभी सोचते नहीं हैं। मैंने कहा ही है, इसलिए पिछली बार भी आपको ये कहा कि हम इस पर विचार ही नहीं करते हैं। सबसे ज़्यादा जो कैजुअल हमने जिस चीज़ को मा, मान रखा है, और और आप देखिए कि इसको ये कैजुअल, इसकी क्या कीमत चुकानी पड़ती है हमें, इसकी कीमत वो चुकानी पड़ती है, है ना, हमें मंगलेश जी को खोना पड़ता है, ये इसकी कीमत है। तो मैं मैं ये नहीं कहता कि उनका कोई कि उनका ठीक से उपचार हो नहीं पाया, शायद उस वजह से अगर बहुत अच्छे से उपचार होता तो वो शायद नहीं जाते, क्यों मुझे ज़्यादा जानकारी नहीं है। लेकिन ये जो जानकारी है पक्की जानकारी है, है ना। खुद जो है अभी एक प्रसंग में ये कल ही मैं पढ़ रहा था एक किसी की पोस्ट, उन्होंने लिखा है कि नरेश सक्सेना खुद, है ना, और कुछ दिन चंद दिन पहले, तीन चार दिन पहले ही एक दिल्ली में किसी से खबर ले रहे थे इनकी मंगलेश जी के उपचार की, और उन्होंने ये भी कहा कि पैसे वैसे की प्रॉब्लम तो नहीं आ रही, क्योंकि नरेश जी का तो जिस तरह के वो मदद रखती हैं, है ना, हर जगह सबकी हर तरह से मदद के लिए तैयार रहते हैं। तो मतलब इसका मतलब ये मुद्दा था, कहीं ना कहीं ये मुद्दा रेज हुआ, ये खड़ा हुआ, है ना, और ये मुद्दा इसका अंत नहीं हुआ है, है ना। मंगलेश जी दिल का बाकी परिवार दिल्ली में रहता है, उनके बच्चे, और पता नहीं बच्चे किस स्टेज पर हैं, किस अवस्था में। तो ये जो है एक ऐसा मसला है जिसकी जिसकी हमें कीमत चुकानी पड़ती है। तो इस पर हमें, और अब आप देखिए आने वाला समय ऐसा ही आएगा। आपके जिनकी जो निश्चिंत है आज जो हमारे साहित्यकार मित्र के उनकी पक्की नौकरियाँ हैं और उनके लिए जो है साहित्य और ये सब मैंने पिछली बार कहा था कि उनके लिए सेकेंडरी है है ना? सेकेंडरी मतलब जीवन के आजीविका के क्रम में, आजीविका के क्रम में। मैं वैसे नहीं कर रहा, वो बहुत महत्व देते होंगे साहित्य को और देते ही बहुत सारे महत्व। मैं देखता हूँ कि बहुत सारे जो हमारे सरकारी मित्र हैं जो काम करने वाले, वो सरकारी कामों में ज़्यादा दिलचस्पी नहीं लेते, वो इतने साहित्य में दिलचस्पी रखते हैं कि क्लास में पढ़ाते ही नहीं है है ना। हालांकि मैं तो इसको बिल्कुल असहमत हूँ इस चीज़ से, और मेरी कई बार उनसे, उनको नाराज़गी भी होती है मेरे उससे कि मैं ऐसी चीज़ों को पसंद नहीं करता। तो वो तो, और वो कहते हैं हमारे लिए साहित्य इतना प्रमुख है कि इस क्लास में क्या रखा है, है ना, इसमें क्यों मगज पच्ची करें हम, है ना, क्लास लेने का क्या फ़ायदा है, अभी थोड़ी देर में बच्चे तो भाग जाएंगे, है ना। तो ये जो चीज़ें हैं, तो <laughs> मैं उस प्राथमिकता की बात नहीं कर रहा, मैं आजीविका क्रम की बात कर रहा हूँ। उनके लिए एक प्रमुख स्रोत अपने जीवन का, अपनी आजीविका का, और जो सेवानिवृत्त हो जाते हैं उसके बाद की सुरक्षा का है। लेकिन ये लगातार घटता जाने वाला है। हमारे हमारे अपने जीवन में ये घटता गया है, हमने देखा है, है ना। आपको मिल रही है जो जो पे कमीशन मिलने थे, पहला मिला, दूसरा मिला, तीसरा मिला, और है ना, जो स्टेटस बनता गया वो स्टेटस अब ढहने वाला है, वो लगातार नीचे आने वाला है। और नए बच्चों से देखो कि उनको कितनी जद्दोजहद, ठीक है उनको ठीक ठाक कोई पैकेज मिल रहा है, पर ज़रा उनकी कार्य की स्थितियाँ देखिए आप, उन कार्य की स्थितियों में उनका लिखना, उनका पढ़ना कितना चुनौतीपूर्ण है, है ना। मैं तो चक, मैं तो एक चकित रह जाता हूँ। कई कई हमारे ये जो युवा मित्र हैं जो बहुत अच्छी कहानियाँ लिख रहे हैं, कविताएं लिख रहे हैं, वो उसी तरह के उसमें काम कर रहे हैं। तो मैं चकित होता हूँ कि इतना ज़बरदस्त जवाब, काम की जवाबदेही, काम के घंटों के बावजूद इतना बेहतर लिख लेते हैं, कैसे लिख लेते हैं। तो ये जो है, ये जो इस तरह का बढ़ता जा रहा है। और ये जो मैं देखता रहता हूँ, हमारे एक और एक युवा रचनाकार है, आप सबने नाम सुना हुआ, नी, नीलोत्पल मृणाल। मृणाल की जद्दोजहद है, वो चाहते तो वो आईएएस हो सकते थे, हम और आप सब जानते हैं, पर उनका नहीं, मैं मैं लेखन करूँगा और लेखन के जरिए ही मैं मतलब जीवत जीवन गुजार के दिखाऊंगा, अच्छा जीवन गुजार के दिखाऊंगा। तो मैं तो इस तरह की जिद का स्वागत करता हूँ। और ऐसी ये इस जिद की, ऐसे जिद्दी लोगों की हिंदी में सबके बावजूद परंपरा रही है, आ, जो पहले से लेकर अभी तक चली आ रही है। तो मैं वापस इस पर आता हूँ कि ये मार्केट जो है नहीं होना एक बहुत बड़ा ड्रॉबैक है।
और अब इसके तर्क दिया जाता है, कुछ लोग तर्क देते हैं, मैं जब कई बार बात करता हूँ, क्योंकि फॉर्मल बात तो आज दूसरी बार कर रहा हूँ मैं इस पर, इनफॉर्मल बात मैं करता रहा हूँ, है ना, क्योंकि मैंने वैसी नौकरियाँ नहीं की, है ना। और पर मैं आपको बताऊँ कि मैं लेखन से नहीं जी पाया, है ना, उसके लिए मुझे मुझे शिक्षा में काम करना पड़ा, मुझे कल्चर पे संस्कृति में काम करना पड़ा, संस्कृति में रिसर्च करने पड़े, मेरा जीवन उससे घटा है, साहित्य से नहीं। तो ये खुद मेरा अनुभव है। जबकि चाहा मैंने, मेरी हसरत थी, है ना, कि काश मैं साहित्य के आधार पर ही अपना जीवन गुजार पाता। मैं बहुत मतलब इस तरह का कोई हाई फाई जीवन नहीं जीना चाहता था, है ना। अभी भी कोई मेरी ऐसी चाहत नहीं, सामान्य जीवन जीना चाहता हूँ। पर मैं खैर मैं मेरे को केंद्र में नहीं रखता, बात ऑब्जेक्टिव बात करना चाहते हैं हम, वस्तुपरक बात। तो तर्क ये दिया जाता है इस तरह की बात का कि साहब आप साहित्य में बाजार की बात आपको नहीं करना चाहिए। क्यों नहीं करना चाहिए भाई? तो उनका ये कि भाई है कि ये जो है बाजार मांग और पूर्ति के नियम से चलता है, और उस तरह का मांग और पूर्ति का नियम साहित्य के मामले में अप्लाई नहीं होता है। तो ये एक आप इस पर सोचिए, बड़ा गंभीर तर्क है ये, इसको खारिज आसानी से खारिज नहीं कह सक, किया जा सकता कि बिल्कुल हम और आप सब जानते हैं कि ये साहित्य उस तरह का उत्पाद नहीं है जैसे और वस्तुओं के उत्पाद होते हैं जिनको हम रोजमर्रा में बरतते हैं। ये एक भिन्न तरह का उत्पाद है और भिन्न तरह का उत्पाद है तो कैसा उत्पाद है कि उत्पाद भी है या नहीं जिसकी कोई मांग कोई पूर्ति का मसला ही नहीं है। और ये सिर्फ साहित्य की बात नहीं है, ये पूरे कला और संस्कृति और सबकी सब पे ये बात की जा सकती है। तो हम इस पर और गहराई से विचार करें तो आप एक और आप तर्क वितर्क इसी को तो कहते हैं, ये संवाद है। एक अगला सवाल उठता है कि इस तरह की मांग तो शिक्षा की भी नहीं है, है ना। और आप कहेंगे शिक्षा की तो है कि आपको इंजीनियर चाहिए, आपको ये चाहिए, तो हम कहेंगे उन्हीं की मांग है ना इंजीनियर वगैरह की, है ना। वो जो जिस शिक्षा को आप कहते हो कि तो मनुष्य की जो भीतर की संभावनाएं उनको आगे लाती है, उसको सर्वांगीण विकास करती है वो शिक्षा, उसकी भी कोई मांग नहीं है उस तरह से। तो मार्केट में तो कोई इस तरह की मांग नहीं है, है ना। तो फिर भी आप उसके लिए बात करते हैं, उसके लिए चिंतित होते हैं, शिक्षा का बहुत महिमा मंडन किया जाता है।
कि अगर शिक्षा नहीं मिलेगी तो आप आप में और जानवर में कोई अंतर नहीं रहेगा, सिर्फ़ एक पूंछ का अंतर रह जाएगा। तो इस तरह की बात उसमें की जाती तो अगर ऐसी बात है तो लगभग सब यही बातें कला और संस्कृति के बारे में कही जाती हैं। यहाँ तक कि पूंछ वाली बात भी कही जाती है कि जो संस्कृति विहीन जो मनुष्य है है ना, जिसमें कला का बोध नहीं है है ना, संस्कृत है, हमारे क्लासिक कहते हैं कि वो पुच्छ विहीन जो है, जानवर है। तो इसका मतलब दो, हमें मांगों को दो भागों में बांटना चाहिए। मांगे हमेशा, समाज की मांगें दो हिस्सों में होती हैं। एक हिस्सा होता है जो प्रकट हिस्सा है, जिसका मैनिफेस्टेशन लगातार होता रहता है, जिसका प्रकटीकरण बार बार होता रहता है, उसकी डिमांड की जाती रहती है, वो सब चलता रहता है। दूसरा जो जो समाज की प्रच्छन्न मांगें होती हैं, है ना, जो एक तरह की हिडन डिमांड है, छुपी हुई डिमांड है, नज़र नहीं आती है वो, है ना, उस तरह से, लेकिन होती है और होती रही है, कोई नई बात नहीं है। जो मानव सभ्यता के साथ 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 विकसित होती रही है और वो लगातार वो मांग बढ़ती गई है कि इसमें ये भी हो, ये भी हो, इस तरह की चीज़ भी हो, है ना। जैसे कि और उससे विधाएँ बनती जाती है है ना। जैसे न, जैसे और विधाओं से मिलकर के नाटक संगीत बना, है ना। संगीत में आप देखिए कि गायन और वादन, फिर उसमें नृत्य जुड़ गया, है ना। मुकम्मल संगीत जो है वो तो इन तीन चीज़ों से बनता है। उसके बाद रंगमंच बना, है ना। उसके बाद में सिनेमा आया। तो लगातार ये जो है ये बढ़ता जाता है, है ना। ये पूरा समृद्ध होता जाता है और इसकी एक एक जो है मांग निरंतर एक प्रच्छन्न मांग इसकी बनी रहती है। और ये जो है इस ये इस तरह की डिमांड है, इस तरह की मांग है जिसमें समाज की आकांक्षाएँ, समाज की अपेक्षाएँ जुड़ी हुई हैं, है ना, भावनाएँ जुड़ी हुई हैं, मतलब जो और जो जुड़ी हुई हैं वो भी वो भी चीज़ें दिखती नहीं है, है ना। जैसे खाना खाना है तो भोजन की वस्तु नजर आएगी आपको, कपड़े पहनने तो नजर आएँगे, लेकिन जो हमारे भीतर है, है ना, पूरा मनुष्य तो इसी से परिभाषित होता नहीं है, है ना। इससे परिभाषित होता तो आप कहते नहीं सामने वाले को, अपने मित्र को कहते हैं कि यार क्या सोच रहा है, ये पूछने की जरूरत ही नहीं थी आपको, है ना। अगर इतने से ही काम चल जाता तो वो तो दिख रहा है ना आपको बैठा हुआ, है ना। तो आप बैठा हुआ उतने देखिए, उसी से काम चलाइए। फिर फिर आप क्यों पूछते हैं कि भाई तू क्या सोच रहा है, है ना। अब आप कहते हैं आप बुरा तो नहीं मान गया, है ना, क्या पूछने की जरूरत है, आप देख लो ना पूरी बॉडी से सिख कहीं बुरा तो नहीं मान रहा है, है ना। पर उसमें आप असफल हो रहे हैं, देख करके नहीं पता चल रहा आपको, तब आप पूछ, पूछ ही डालते हैं कि यार भाई बुरा तो नहीं मान रहा, है ना। तो ये जो है एक पूरा जो एक सब चलता रहता और, और बिनका एजुकेशन में हम पढ़ाते हैं उसको।
जो शिक्षा है वो सिर्फ इंजीनियरिंग, सिर्फ जो है मेडिकल या वहीं तक सीमित नहीं, आईआईटी तक सीमित नहीं रहती। आप आप और और चीज़ें, दीगर चीज़ें सिखाते हैं, सारा आपको पढ़ाते हैं उस सबको। तो ये जो है इसको अब है क्या कि जो जितना विकसित समाज होगा, है ना, विकसित से मतलब वो वाला विकास नहीं है, है ना, जो सच्चा विकास है, जिसको जिसको मार्था नुसबॉम कहती हैं, यूनान की ग्रीक जो है एक स्कॉलर है मार्था नुसबॉम, उन्होंने अमर्त्य सेन के साथ कुछ काम किया है, बाकी वो स्वतंत्र काम कर रहे हैं। उनका पूरा काम क्वालिटी ऑफ लाइफ पर है, मतलब जीवन की गुणवत्ता क्या है, असल में जीवन की गुणवत्ता किस तरह की है। तो वो जो मार्था नुसबॉम के अर्थ में मैं कहूँ तो जो जीवन की गुणवत्ता है, है ना, उससे जुड़ा जो सब कुछ है, उससे जुड़ा विकास है ना, उसकी अगर हम बात करें तो जो जो जितना उन्नत समाज है, है ना, उस उस उन्नत उस उन्नत होने की, है ना, उसकी जो प्रगति है उसका मापन इससे होगा कि उसमें कला की, संस्कृति की, साहित्य की क्या स्थिति है। और वो उस तरह की अवेकनिंग, उस तरह की चेतना उस समाज में जगती है तो वो डिमांड आपकी पैदा जनरेट होगी, वो पैदा होगी। तो इसका, और वो पैदा होगी तो वो जो मांग और पूर्ति का एक तरह का वो चीज़ भी काम करने लगेगी उसमें, और वो काम करने लगेगी तो आपका जो जो सृजन कर्म है उसकी खास तरह की रेलेवेंस, खास तरह की उपादेयता उसकी तब बनने लगती है। तो ये ये कैसे बने समाज में? तो मैं वापस पिछली बार वाली बात पर आता हूँ कि इसमें पब्लिक स्फीयर में देखिए, जो हैसियत हमारी आप देखिए पब्लिक स्फीयर में, है ना, जो जनवृत्त है, जो जन क्षेत्र है, उसमें हमारी प्रेजेंस क्या है, है ना, उसमें हमारी कितनी पूछ है, उस पूछ से ही तो आपका स्टेटस तय होगा, आपकी हैसियत उसी से तो तय होगी, है ना। वहाँ आज किन चीज़ों की पूछ है, आप देखिए कि आपका जो हम जयपुर शहर में रह रहे हैं, एक तरह के यहाँ उपनगर बने हुए हैं अलग अलग। मैं प्रताप नगर में रहता हूँ, कोई आपके मानसरोवर में रहते हैं, कोई तिलक नगर में रहते हैं, है ना। सब जगह वहाँ सामुदायिक भवन बने हुए हैं या दूसरी दूसरी पब्लिक संस्थान है, है ना, समाज उपयोगी भवन और ये वगैरह वगैरह काफ़ी सारी चीज़ें हैं, है ना। उनमें वो जो पब्लिक स्पेस जहाँ हम सब इकट्ठे होते हैं, है ना, जहाँ कोई आयोजन होता है, जहाँ कुछ एक्टिविटी होती है, वो दो तरह के हैं। एक तो जिनको समाज चलाता है, एक जिनको सरकार चलाती है। पब्लिक स्फीयर में दो तरह के इंस्टीट्यूशंस हैं मोटे तौर पर। तो मैं कहता हूँ कि जो जिनको समाज चलाता है, है ना, वो सरकार वाले से ही महत्वपूर्ण है और वो ज़्यादा आपके मददगार होंगे, है ना। क्योंकि आप देखिए कि हमारे देखते देखते और ये जो जिनकी मैंने सबसे शुरू में बात की कि यश और कीर्ति के लिए काम करने वाले कुछ लोग वह हैं जो ईश्वर और अध्यात्म की बात करते हैं। वो लोग साधु संत हैं, पंडे पुजारी हैं, है ना। तो आप इनको हम, आप सब ध्यान करने की कोशिश करिए। मैं साठ वर्ष का होने वाला हूँ, है ना। तो मैं जब बीस साल का था तब देखता था इनकी काफ़ी ख़राब हालत थी, पंडे पुजारियों की, साधु संतों की काफ़ी ख़राब हालत थी, मतलब शारीरिक रूप से भी काफ़ी ये कमज़ोर होते थे, अब बहुत पुष्ट होते हैं। और हर चीज़ का इस, इनका स्टेटस लगातार बढ़ता गया है, हर तरह से इनका स्टेटस बढ़ता गया है। और हम लोगों का जो बाकी कला वाले हैं उनका घटता गया है, उनका स्टेटस, है ना। कुछ जो पारंपरिक जो आर्टिस्ट थे, पारंपरिक कलाकार तो भिखारी हो गए, है ना, वो और वो तो भीख मांग भीख मांग रहे हैं बेचारे। जैसे हमारे जोगी, है ना, ये हमारे जो कैलाश मनोरंजन के गांव के थोड़ा ही आगे जोगी रहते हैं और वहाँ के जोगी मेरे यहाँ मांगने आते हैं, है ना। तो वो जो है इस तरह बहुत समुदाय है इस तरह के। कुछ को आपको कालबेलिया, इनको कुछ को पर्यटन वर्यटन का सहारा मिल गया, टूरिज्म का सहारा मिल गया। अब तो कोरोना ने वो भी ध्वस्त कर दिया है, तो उनको छोड़ दीजिए आप, कितनों को मिला है, है ना, कितनी गुलाब चली जाएंगी फ्रांस, है ना। उनके समुदाय के तो हजारों हजार लोग हैं। तो पारंपरिक वो तो सब उसकी हालत हो गई, हम सबका भी हाशियाकरण लगातार होता गया। क्यों और उनका क्यों ठीक ठीक हो गया? क्योंकि उनके संस्थान है, है ना, उनके मंदिर हैं, मस्जिदें हैं, है ना, गुरुद्वारे हैं और और संस्थान हैं, है ना, जहाँ लगातार कुछ ना कुछ चलता रहता है, प्रवचन चल रहे हैं, ये चल रहे हैं, उनके चैनल है, सारा तामझाम है। और हमारे पास एक चैनल साहित्य का शुद्ध बता दीजिए आप कि जो सिर्फ साहित्य के लिए चौबीस घंटे काम करता हो, है ना। चौबीस घंटे मत कर, चार घंटे ही करे वो, है ना। दृश्य मीडिया में कितनी जगह जगह है, तो पब्लिक स्फीयर में हमारी प्रेजेंस कितनी है, है ना, हमारी जगह कितनी है, उतनी जगह हमारी सबकी बनेगी। तो मैंने कहा ये समाज वाले हैं ना, ये बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि समाज वाले जो संस्थान हैं, समाज में जो हमारे संस्थान पहले हुआ करते थे, है ना, कोटा में भारतेंदु समिति है, है ना, मेरे शहर में भरतपुर से आता हूँ, वहाँ हिंदी साहित्य समिति है, बीकानेर में कई सारी संस्थाएं, चूरू संस्थाएं, अब उजाड़ हैं, वो ताले लगे हुए हैं उनमें, उनके चुनाव नहीं हो रहे, उनके जो अध्यक्ष मंत्री वगैरह होते थे। तो ये ये संस्थान जो है समाज समाज के संस्थान, ये ज़्यादा स्वायत्त हैं और ये अगर संचालित होते हैं ये आपको ज़्यादा आज़ादी देंगे, है ना। तो ये हमारे तमाम, और आप याद करें जो आपने देखा होगा कवि सम्मेलनों का युग, है ना, अभी भी कवि सम्मेलन गाए वगाए होते हैं, पर अभी भी होते हैं, उनको कौन कराता है? उनको कोई संस्था ही तो कराती है ना। पहले भी संस्था ही कराती थी कवि सम्मेलन।
है ना। शुरू से संस्थाएं कराती आई हैं। नौटंकी कौन कराता था? संस्थाएं कराती थी नौटंकी। नौटंकी चलाने वाले स्वतंत्र होते थे, उनकी अपनी कंपनियां थी, कंपनियां थी, कंपनी नाम था उनका। जो नौटंकी जो चलाते थे, जो समूह थे, ग्रुप थे उनके, उन उन ग्रुप का नाम कंपनी था। और उनकी कंपनी के नाम पे सबसे बड़ी कंपनी उस समय पारसी कंपनियां थी, पारसी थिएटर वाली। और उन कंपनियों की तर्ज पर जो फिल्मों के जो ग्रुप ग्रुप बने, समूह बने, उन्होंने अपना नाम कंपनी रखा, है ना। तो आप ये देखिए कि वो वो तो कंपनियां थी, पर उनको जैसे हमारे यहाँ बुला के नौटंकी करनी है आपको, दो दिन दो दो प्ले करिए आप, ये तो लोकल संस्थाएं कराती थी, है ना। तो ये संस्थाएं अब हमारे कितनी साहित्यिक गोष्ठियाँ कराती हैं, कितने सारे वो कराते हैं हमारे संगठन में, ये ये चीज़ें कितना एजेंडा है, संगठन है हमारे राष्ट्रीय स्तर के, राज्य स्तर के, वहाँ ये सब चीज़ें कितने उसमें हैं। और उन संस्थानों से, है ना, उसमें सरकारी संस्थान भी हैं, एकेडमी हैं, दूसरे संस्थान उस तरह के हैं। उनकी आप स्थिति देखिए कि उनकी स्थिति क्या है, उसमें कितनी हमारी संबद्धता है। और उनका जो है, उनकी भूमिका ये है कि मैंने जो कहा कि समाज में एक अवेकनिंग, एक किस्म की जागृति कि भाई ये एक समाज को सही मायने में एक क्वालिटी सोसाइटी बनाने के लिए, जैसे कहते हैं हम के एक नॉलेज सोसाइटी की बात हो रही है, और नॉलेज सोसाइटी को हमने रिड्यूस कर दिया कि बच्चों को कंप्यूटर वम्प्यूटर आए, थोड़ा थोड़ा इंटरनेट पर कुछ कर लें, गूगल कर लें चीज़ों को, तो वो नॉलेज सोसाइटी हो गई। नॉलेज सोसाइटी इससे नहीं होती है, है ना, वो आप जानते हैं, उस बहस में मैं नहीं जाऊँगा। इसी तरह से एक एक जो है सही मायने में कल्चर्ड सोसाइटी वो जो बनाने में इस तरह के संस्थानों का, इस तरह के संगठनों का, इस तरह के इंस्टीट्यूशंस का की बड़ी भूमिका है जो पब्लिक स्फीयर में रहें, एक्टिव हों और उनका वजूद हो, और उनसे हमारी संबद्धता, उनसे हमारी कितनी संबद्धता है, कितना हमारा जुड़ाव है, है ना, किस तरह का वो है, इस पर बहुत कुछ निर्भर करता है। अभी इस सारे प्रसंग में एक हमारे बड़े भाई हैं, आप में से कुछ लोग उनको जानते भी होंगे, बनारस में रहते हैं, वाचस्पति। वाचस्पति साहित्यकार हैं, लिखा उन्होंने बहुत कम है, पर उन्होंने जो दूसरा काम किया है वो ये काम किया है कि बाबा नागार्जुन, त्रिलोचन और इस तरह के जो घुमक्कड़ प्रवृत्ति के संघर्षशील जो रचनाकार हैं, विष्णुचंद शर्मा, चित्रकार हरिपाल त्यागी, इन सब का फैसिलिटेशन किया है उन्होंने अपने जीवन में, है ना। उनके यहाँ रहे, उनकी पहाड़ों पर यात्रा कराना, उनके सब उनकी किताबें छपाने में मदद करना, है ना। त्रिलोचन जी की तो अधिकांश किताबें उनके पीछे लगने से छपी हैं, है ना। हालांकि वो दूसरा हुआ है कि संपादन कर रहे हैं राजेश जोशी, लेकिन राजेश जोशी के पीछे वाचस्पति लगे हुए हैं। तो त्रिलोचन की किताबों के ज़्यादातर के संपादन दूसरे दूसरे लोगों ने किए हैं। तो इस तरह का वाचस्पति का योगदान रहा है। उन्होंने एक बड़े बड़ी एक मेरे को पोस्ट व्हाट्सएप की और उसमें उन्होंने लिखा कि कुछ ना कुछ हम सब लोगों को सोशल सिक्योरिटी पे बात करना चाहिए इस समय, क्योंकि हालात अभी तक इस महामारी का ही पता नहीं कि कब तक चलने वाली है, कितनी चलने वाली है, किस तरह की, और इसके बाद भी जो हालात और बिगड़ने वाले हैं पूरे देश और दुनिया के, तो उसमें हमें इस तरह के रचनाकारों की, संस्कृति कर्मियों की सोशल सिक्योरिटी को लेकर के कुछ आपस में बात बात विचार मंथन ये सब करना चाहिए। तो आप देखिए कि इसके लिए हमारे यहाँ मुख्यमंत्री एक कोष है जो पत्रकारों के लिए बना था। कुछ कुछ लोग हम लोगों ने मांग की, कई बार इस तरह की बात की, तो पत्रकारों के साथ ही जोड़ दिया कि आप लेखकों का भी इसी से हो जाएगा, इसी के साथ लेखकों का जोड़ देते हैं। तो वो बना हुआ है। एकेडमी में एक पहले से ही था, और एकेडमी में पहले से था, और उसमें एक जो इस तरह के जो वृद्ध रचनाकार होते थे और जिनके उस तरह की आजीविका वगैरह नहीं हुआ करती थी, उनको कुछ पैसा वहाँ से मिलता था। तो आप में से कुछ को शायद सत्यनारायण सुन रहे हैं मेरे को, इनको पता होगा, कैलाश जी को भी पता हो कि वो जो है उसका कुछ नाम दिया था उन्होंने, अंग्रेजी में आप फेलोशिप कह सकते हैं उसको, वो हरीश वादानी को ही मिलती थी, है ना। और आपको हैरत होगी कि वो पाँच सौ रुपये महीना थी मात्र। तो इस तरह की उनका क्या मतलब है, क्या अर्थ रह जाता है, है ना। वो उनको जिनको भी जिस तरह की मिलती थी, और हरीश जी के भी उपचार की समस्या पैदा हुई थी इस तरह की, है ना। ये ये मानना पड़ेगा हमें। उसके लिए हमें हमारे जो मित्र फारूक साहब हैं उन, उनका भी मतलब कृतज्ञ होना चाहिए कि वो उस समय भी सीएम के पास थे और, और बहुत त्वरित गति से सरकारी जो हरीश जी के उपचार में सरकारी मदद मिली।
पर ये तो एक, ये तो एक व्यक्तिगत मामला हुआ, है ना। मैकेनिज्म इस तरह का हो कि इस, इस तरह की तुरंत सपोर्ट मिले उसको। और पर मैं दूसरा सवाल उठा रहा हूँ, कैसी नौबत ही क्यों नहीं आए, क्यों आए, है ना। परिवार को ही इस तरह की उसकी शुरू से आमदनी आजीविका इस तरह से हो कि परिवार भी इतना समर्थ हो कि इस तरह के संकट, इस तरह के शौक को ऑब्जर्व कर सके, है ना, एब्जॉर्ब कर सके इसको, मतलब झटके को झेल सके, जिसको सरल भाषा में कहते हैं। तो इस तरह का जब तक परिवार नहीं होता, मैं उसको सोशल सिक्योरिटी मानता ही नहीं हूँ, है ना। जो आपदा आने पर आप टटोलते हैं और उसके आने पर मिलती है, ठीक है, आप इंश्योर करते हैं हाँ भाई मिल जाएगी, फिर भी वो उसका प्रमाण नहीं है जब तक परिवार खुद आश्वस्त नहीं हो वो कि हम किसी भी इस तरह के क्राइसिस को, इस तरह के झटके को झेल सकते हैं। तो सरकार ये तब तो सरकारी तंत्र में भी कब ये संभव हो पाएगा? ये तब हो पाएगा कि सबसे पहले तो उसको, उस एजेंसी को स्वायत्त किया जाए, साहित्य अकादमी तो उसको स्वायत्त किया जाए, है ना। तो आज का ही क्या साहित्य अकादमी का क्या मतलब है साहित्य अकादमी का कि दो साल हो गए उसका ना कोई अध्यक्ष है, ना मंत्री है, ना संतरी है, किसी अकेडमी का नहीं है। बहुमत की सरकार है, दूसरी बार भी अपना बहुमत साबित कर चुकी है, है ना। इसके बावजूद भी साहित्य अकादमी में कोई कुछ नहीं है, सब पैरालाइज पड़ी हुई है। क्या मतलब है उसका, क्या सेंस है? तो उसमें जो है उसकी स्वायत्तता बहाल हो। स्वायत्तता का मतलब है वो इस तरह परजीवी नहीं हो, है ना, अपने पैरों पर खड़ी हो, उसमें साहित्य साहित्यकारों का, कलाकारों का रेमुटेशन हो, प्रतिनिधित्व हो, और उसके काम काज में पारदर्शिता हो। तो जब तक ये चीज़ें वहाँ नहीं होती तब तक उनका वो उस तरह खड़ी नहीं हो सकती जो आपकी हैसियत को खड़ा करे। जब वो खड़ी नहीं होंगी, जो एजेंसी खड़ी नहीं होंगी, तो आप तो अंततः जिसको कहते हैं ना, हम पाकिस्तान कहते हैं नॉन स्टेट एक्टर है, है ना, या इस तो दो तरह के एक्टर हैं, state actor, non state actor, है ना। तो अभी तो हमारे हमारी कोई एजेंसी नहीं है जिसके हम एक्टर हैं। ऐसी फिल्म मतलब कोई फिल्म ही नहीं है तो आप एक्टर कैसे हो जाएंगे, आप अभिनेता कैसे बन जाएंगे आप, जहाँ पे कोई कोई जिसको साइन कर सको फिल्म ही नहीं है, है ना। तो हमने किताब लिखी है लेकिन किताब का कोई तंत्र नहीं है, कोई मैकेनिज्म नहीं है कि किताब कहाँ जाएगी, कैसे जाएगी, है ना, कैसे उसका पैसा वापस आएगा, कैसे पब्लिशर उसमें से अपना खर्चा, अपना मुनाफा निकाल के आपको रॉयल्टी देगा, है ना। तो ये ये पूरा जो है मित्रों इस तरह का तंत्र। और फिर फिर जो मैंने कहा कि सोशल सेक्टर की, जो हमारे समाज की, हमारे अपनी जो सोशल संस्थाएं है ना, उनकी उनके तो आप देखिए जो भी सामाजिक संस्थाएं है ना, उनके भी चुनाव होते हैं, उनकी अपनी एक ऑटोनॉमी होती है, तो वो वो हों, उनकी कैसे संबद्धता बने हमारे से, किस तरह से वो संबद्ध होती हैं, जुड़ती हैं, है ना, और कैसे वो हमारे लिए जगह देती हैं, है ना। अब देखिए कि जैसे ये सिर्फ एक जगह हुआ है, आपको उदाहरण के लिए बता रहा हूँ, आप कहेंगे कि कैसी बात कर रहे हैं, ऐसा कभी हो सकता है क्या, है ना।
तो जैसे मैं आपको कहूँ कि भाई थिएटर है तो सर रविंद्र मंच पे, जवाहर कला केंद्र पे क्यों हो, है ना? थिएटर मानसरोवर में क्यों नहीं हो सकता, है ना? थिएटर हमारे प्रताप नगर में क्यों नहीं हो सकता? यहाँ भी स्टेडियम बने हुए हैं, है ना? कम्युनिटी हॉल बने हुए हैं, है ना? यहाँ थिएटर ऑर्गेनाइज कराइए आप, है ना? थिएटर वालों को आप पैसा दीजिए, शो कराइए, लोगों से आप डोनेशन लीजिए या उनका टिकट करिए, कुछ करिए, तो आपको ये लगेगा कि कोई आदर्श की बात की जा रही है, है ना? या आप कविता पाठ कराइए, कहानी पाठ कराइए, तो आपको आदर्श की बात लगेगी। लेकिन आपको मैं दूसरी बात बताऊं कि इस समय आप जरा सा पता करिए कि कितनी आर्ट गैलरी हैं इसी जयपुर शहर में। कम से कम आधा दर्जन आर्ट गैलरी तो मुझे मालूम है, जहाँ एग्जीबिशन भी होती है, आर्ट की बिक्री भी होती है, गैलरी भी मुनाफे में, और गैलरी से जो जुड़ते हैं कलाकार, है ना, वो भी निराश नहीं है। ये एक उदाहरण इसी जयपुर शहर का मैं आपको बता रहा हूँ, ठोस उदाहरण, ऐसी दिल्ली में भी है, है ना। तो ये जो है इस तरह का, और कुछ लोग हमारे लगे रहते हैं इस तरह के, उसमें जुनून में काम करते रहते हैं। थिएटर में भी कुछ लोग इस तरह के जुनूनी हैं। तो जुनून का हमें बहुत कद्र और सम्मान मैं भी करता रहा हूँ, है ना, मैं खुद बहुत जुनून में काम करता रहा हूँ, है ना। लेकिन मित्रों, जुनून हल नहीं है, विकल्प नहीं है जुनून, है ना। जुनून से नहीं चीज़ें चलती, जो इसके लिए तो एक ठोस मैकेनिज्म की ज़रूरत है, है ना। तो वो जो है उस सब के लिए हमें चिंता करनी चाहिए, उस पर सब पर संवाद करना चाहिए, उस पर बात करना चाहिए। सिलसिला तो उसका शुरू करें, जब तक ये विचार ही नहीं आएगा, जब तक हम उस पर बात ही नहीं करेंगे, इस पर सोचेंगे नहीं, तो तब तक कैसे, मतलब कोई चीज़ कैसे खड़ी होगी। और ये कोई, और यहाँ फिर मैं कहता हूँ आपको कि होता क्या है इससे, इस सबसे मैं ये सब कह रहा हूँ तो इसका निष्कर्ष क्या निकलेगा। तो जहाँ मैंने पिछली बार बात कही थी कि आप लेखक हैं, है ना, तो हर एक जो कला में, किसी भी कला में जो काम कर रहा है वो किसी न किसी को संबोधित करता है, है ना। जो दृश्य कलाएं वो दर्शक को संबोधित करती हैं, और जो शाब्दिक कलाएं हैं वो पाठक को संबोधित करती हैं। तो अंततः जो हम काम कर रहे हैं वो हम पाठक के लिए कर रहे हैं, पाठक को संबोधित हैं हम। और अगर हमें पाठक मिल मिल जाते हैं, और खूब सारे पाठक मिल जाते हैं, अभी तो हमारे पास पाठक ही नहीं है, है ना। 600 किताबों के संस्करण में आपका पूरा संस्करण बिक जाता है पूरा बिक जाता है, मैं तो कह रहा हूँ, आपकी लेख, आप अपना लेखकीय कॉपी भी नहीं रखें, आप अपनी जो पांडुलिपि है हाथ की लिखी हुई या आपके कंप्यूटर में सेव है है ना, उसी से आप अपना काम चला रहे हैं, अपनी कॉपी भी नहीं रखें आप। छः सौ की छः सौ बेचते हैं आप, मार्केट में बेचते हैं आज की तारीख। और प्रकाशक आपको पूरी ईमानदारी से बीस परसेंट रॉयल्टी दे दे, है ना, तो भी आपका कितनी रॉयल्टी आएगी, जरा सा आप कैलकुलेट करके देखें, और उससे कितने दिन आपका गुजारा हो जाएगा, है ना। तो ये सब अभी जो हमारी कार्रवाइयाँ हो रही हैं, आप, मैं किसी का आलोचना नहीं कर रहा हूँ, ना मैं किसी प्रकाशक की आलोचना कर रहा हूँ, ना लेखक की कर रहा हूँ। अधिकतम संस्करण ग्यारह सौ के छप रहे हैं, है ना। मैं आपको एक बिल्कुल सच्ची तस्वीर बता रहा हूँ कि ये ये सब एक किस्म का टोकनिज्म है, ये सब एक किस्म की सांस्कृतिक कार्रवाइयाँ हैं, है ना। एक किस्म का स्वांत सुखाय टाइप मामला है, है ना। ग्यारह सौ में से आपकी हज़ार कॉपी बिक भी जाती है, उसकी बीस परसेंट रॉयल्टी मिल भी जाती है, तो वो जो एक पंक्ति आती है ना अरुण अरुणदेव की कविता में आई कि लाख के एक आध लाख के दो तीन पुरस्कार आपको मिल भी जाएं, तब भी कितना जीवन कट जाएगा आपका। दिल्ली जैसे शहर में आप कितने महीने गुजार लेंगे उससे, है ना। और जयपुर शहर भी कोई सस्ता नहीं है, है ना। तो आपके हज़ार कॉपी बिकने से भी नहीं चलता, आपको कई हज़ार पाठक चाहिए, कई हज़ार पाठक, है ना, जो आपको ढूंढते फिरें, पढ़ना चाहें कि साहब सोनू जी की किताब चाहिए मेरे को, है ना, आपके पास है क्या। और जब और जब तीन लोग मेरी दुकान पर सोनू जी की किताब मांगने आएंगे, है ना, तो मैं एक हफ्ते के भीतर सोनू जी की अगली दस किताब मंगवा कर रखूँगा कि यार इनकी किताब लोग मांगने आते हैं, है ना। और जहाँ ऐसा है, है ना, जिन देशों में ऐसा है, जहाँ ऐसा है, जिन रचनाकारों के मामले में ऐसा है, और वो इतने समर्थ हैं कि वो एक तरह की एक ग्रेसफुल, एक गरिमापूर्ण जीवन अपना जी रहे हैं। और इसी सब में आलोचना की भूमिका बनती है। और इसलिए मैं जो कह रहा हूँ कि एक किस्म का जो टोकनिज्म चल रहा है और एक उसमें एक किस्म की जो आलोचना के नाम पर, क्रिटिसिज्म के नाम पर एप्रिसिएशन चल रही है कि ये भी अच्छा, वो भी अच्छा, बहुत अच्छा, वाह क्या लिखा है, है ना, उससे उससे कोई अर्थ नहीं निकलता, क्योंकि उससे आप पाठक नहीं बनाते। आप आप जो है पाठक को कंफ्यूज कर रहे हैं कि यार ये कैसी बात है, ये ये जो सब कोई अच्छा बताते हैं, सारे अच्छे हैं, क्या पढ़ूं मैं इसमें। तो इसका आपको किसको नुकसान उठाना पड़ता है, है ना। इसका नुकसान आप में जो सच्चा है, आप में जो अच्छा है, जो बेहतर लिख रहा है, जो पाठक को ध्यान में रख के लिख रहा है, उसको ही इसका नुकसान उठाना पड़ता है। क्योंकि आपके जो खरे और खोटे सिक्के की पहचान नहीं होती है तो मुद्रा का अवमूल्यन होता है। तो ये बड़ा सीधा सिद्धांत, और ये सिद्धांत कम से कम साहित्य और कला में इकोनॉमी के अर्थ, अर्थशास्त्र के सारे नियम लागू नहीं होते हैं, मैं मानता हूँ 99% लागू नहीं होते होंगे, लेकिन 1% ये नियम तो लागू होता है कि अच्छी मुद्रा, खराब मुद्रा अच्छी मुद्रा को बाहर भले ही नहीं करे, आप ही पड़े रहे उसमें, आप, आपका भी चलता रहे, लेकिन कम से कम आपका मूल्यन तो कर देगी वो, है ना। तो इसलिए मैं आलोचना आलोचना में थोड़ी सख्त बातें और थोड़ी जो सच्ची बातें कहने की कोशिश करता रहता हूँ, जो कई बार हमारे कुछ मित्रों को ख़राब भी लगती है। तो मैंने टाइम देखा ही नहीं अपनी रॉ में, और आपका बहुत समय मैंने ज़्यादा ले लिया, साढ़े आठ, एक घंटे से कुछ समय, तो आठ चौवालीस में एक मिनट आपका ले सकता हूँ। एक मिनट इसलिए कि मुझे बहुत अच्छा लगा इसमें, जैसा कि आपने बताया था कि इस पर और चर्चा की ज़रूरत आपको लग रही थी, तो मुझे अच्छा इसलिए लगा कि इतने सारे लोग मैं देख रहा हूँ कि इस बात को सुनने आए। मैं सबको ना तो प्रॉपर अभिवादन कर सका, क्योंकि मैंने बात एक अपने जो शोक अनुभूति से शुरू की थी, जो कि वो मेरी अनुभूति नहीं, आप सबकी अनुभूति है। मंगलेश जी और नरेश जी के परिवार की जो त्रासदी है उसको लेकर के, तो इसलिए उसमें अभिवादन बड़ा अजीब लगता कि मैं आपको नमस्कार ये सब करता, तो उसके लिए आप से कह कर के मैं सफाई दे रहा हूँ उसकी। और दूसरी बात, बहुत कमेंट्स में देख रहा था, पर मैं कमेंट्स पे नहीं गया, मैं जानबूझ के नहीं गया कि कमेंट्स पे मैं बाद में वो रिप्लाई कर दूंगा। एक कुछ ऐसे कमेंट थे इस तरह के कि जो बातचीत में वो आ रहे थे कि बागड़ी जी ने कहा कि हंसराज रहबर ने पेंशन लेने से मना कर दिया था, है ना। तो हाँ, शायद बागड़ी जी को पता नहीं है कि हंसराज रहबर की कितनी अच्छी नौकरी थी, है ना। तो इसलिए थोड़ा कई बहुत अच्छी नौकरी थी हंसराज रहबर, है ना, नौकरी करी उन्होंने और काफ़ी, और उनको बहुत सारा मतलब इस समाज से बहुत कुछ मिला। उनकी स्थिति उस तरह के दीनता वाले उसमें नहीं आती, लेकिन हंसराज रहबर के साथ ही मनमोहन मन्मथनाथ गुप्त की भी स्थिति इसी तरह की थी, उनकी वो दीनहीन स्थिति नहीं थी। वो जो है तो पर ये मैं आपको बताऊंगा, मन्मथनाथ गुप्त हैं, है ना, जिन्होंने मणिंद्र नाथ बनर्जी जो फतेहगढ़ की जेल में जो बीमार हुए थे, अनशन पे बैठे थे, अनशन में बीमार हुए और उसके बाद में उनकी मृत्यु हो गई फतेहगढ़ जेल। मन्मथनाथ गुप्त ने ही लिखा है, यानी सुधीर जी वाली इसकी जो चिट्ठी है, उनकी एक चिट्ठी है कि मणिंद्र ने मन्मथनाथ गुप्त को कहा था कि मैं ये सोचता था कि जीत हमेशा अच्छे लोगों की अच्छाई की होती है। मैं इस निष्कर्ष पर पहुँचा हूँ कि ऐसा नहीं होता है और जुल्म करने वाले भी आनंद करते रहते हैं। ये मन्मथनाथ गुप्त ने कोट किया इसी तो इस किस्म की हताशा मतलब उन लोगों के बीच में जब उनको इतनी पुरानी याद, बात याद आ रही है, उस संदर्भ में वो कह रहे हैं तो क्यों आ रही थी? सब एक मन स्थिति उस समय की सबकी बनती जा रही थी। तो कहने का मतलब यह कि ये कई बार इसलिए भी गलत चीज़ें होती रहती हैं, जुल्म इसलिए भी होता रहता है कि जो सच्चे लोग हैं वो बोलते नहीं हैं, है ना। मैं मैं भी पहले बीच में मेरा ये सोच बनने लग गया था जो मणिंद्र बनर्जी का जैसा कह रहे हैं, पर मैंने बाद में देखा कि ज़्यादातर लोग अच्छे हैं, पूरे देश में ज़्यादातर अच्छे। ये आपकी बसें चल रही हैं, ट्रेनें चल रही हैं, ये सारा कुछ हॉस्पिटल चल रहे हैं, है ना। ये खराब लोगों की वजह से नहीं चल रहे हैं, ये सब अच्छे लोगों से चल रहे हैं। अच्छे लोगों की वहाँ बहुसंख्या है, ज़्यादातर लोग हैं। समाज में भी, गली में, मोहल्ले में ज़्यादातर अच्छे लोग हैं। पर समस्या ये कि ये लोग बोलते नहीं हैं। और हर अच्छा व्यक्ति, आप ये मान लीजिए कि हर अच्छा व्यक्ति एक पोटेंशियल रीडर होता है। आप कहेंगे कि साहब इतने हजारों हजार पाठक कहाँ से आएँगे, है ना। साहित्य में तो लोग रुचिवान बहुत कम है, है ना। हमारे शिक्षा में सिद्धांत आता है विश्व स्तर का, में मान्य है सिद्धांत कि जो हर बच्चा जो है अपनी तरह का अनूठा होता है और हर बच्चे में एक व्यक्ति, एक मनुष्य के रूप में एक जो व्यक्ति होता है जिसको पर्सन कहते हैं, अच्छे पर्सन बनने की सारी संभावना मौजूद होती है। तो इसलिए इसकी इसकी तर्ज पे मैं आपको कहता हूँ कि हर भला मनुष्य, हर संवेदनशील मनुष्य आपका संभावित पाठक है, आपका बिल्कुल पाठक हो सकता है। उसको अवसर नहीं मिला है, उसके पास इस तरह की मैंने कहा पब्लिक स्फीयर में एजेंसी नहीं है, पहुँच नहीं है, रीच नहीं है, मैकेनिज्म नहीं है उस तक पहुँचने का, इसलिए हम उससे विरत हैं, है ना। वो पाठक हमें नहीं मिल रहा है। तो इसके साथ मैं अपनी बात समाप्त करता हूँ। एक बार आपका बहुत बहुत आभार और ख़ासतौर से जन सरोकार मंच का, देवेंद्र जी का बहुत बहुत धन्यवाद।